बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं मोहम्मद आरिफ और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel arif the educator. Dear students, आज हम Allama Iqbal open university M A M Ed course code 828 higher education इसके lecture no 06 पढ़ेंगे, जिसका उन्वान है आला तालीम का फ़लसफ़ा, Educational philosophy। तो चले स्टूडेंट्स, आज का सबक शुरू करते हैं बाकायदगी के साथ। सवाल पूछा जा रहा है कि आला तालीम के फ़लसफ़े पर बहस करें, तो इसके जवाब में हम लिखेंगे यूनिवर्सिटी के मकासद के बारे में नज़रियात के जदीद माख़ज़ से फ़लसफ़े का किरदार। तालीम के फ़लसफ़े के ज़िम्न में माहिरीन की इस मुत्तफ़िक़ा राय से इनकार नहीं किया जा सकता कि तालीम का फ़लसफ़ा एक मुबहम नौइयत व मफ़हूम का हामिल है। अमूमी तौर पर तालीम के फ़लसफ़े का मफ़हूम इन दो सवालात पर मुश्तमिल है कि तालीम क्या है और तालीम का मकसद क्या है। सबसे पहले हम देखते हैं कि तालीम क्या है। अक़वाम मुत्तहिदा के तालीमी, साइंसी और सकाफ़ती अदारे यूनेस्को के मुताबिक अफ़ादियत के लिहाज से तालीम की तारीफ़ यूँ बयान की गई: तालीम महारत शऊर के मजमूए पर मुश्तमिल एक ऐसी मुनज़्ज़म और पायदार सरगर्मी है जो रोज़मर्रा ज़िंदगी के तमाम मामलात के मुताबिक काबिल कदर हैसियत रखती है। नेक्स्ट है जी कि तालीम का मकसद, अगर अंग्रेज़ी ज़बान का जो लफ्ज़ एजुकेशन एक लतीनी ज़बान एडोको एडुकेयर से माख़ज़ है, जिसका मतलब है नशोनुमा करना, परवान चढ़ना या रहनुमाई करना। रहनुमाई का तसव्वुर नागुज़ीर तौर पर किसी मंजिल या नस्ब आइन के साथ जुड़ा होता है, इसलिए तालीम का तसव्वुर मकसद के तसव्वुर से अलग नहीं किया जा सकता। इसलिए ये कहना महज़ तज़ाद होगा कि एक शख्स ने तालीम तो हासिल कर ली, लेकिन उसने बेहतरी के लिए ख़ुद में कोई तब्दीली महसूस नहीं की। फिर इसका एक पहलू ये भी है कि जो चीज़ किसी एक फ़र्द के लिए अहम हो, दूसरे के लिए भी उसी तरह अहम हो सकती है। इसके साथ साथ ये सवाल भी पैदा होता है कि तालीम के लिए किसी मकसद के तश्कील दिए जाने बाज़ फ़लसफ़ियों के नज़दीक तालीम बज़ात ख़ुद एक अहम और काबिल कदर चीज़ है और किसी मंजिल के हसूल का ज़रिया नहीं। इसके बरअक्स कई लोग ये कहते हैं कि तालीम ज़्यादा से ज़्यादा पेशेवराना नौइयत की होनी चाहिए। फिर है जी आला तालीम का फ़लसफ़ा। आला तालीम में एक पहलू तो ये है कि इसका ज़्यादा से ज़्यादा ताल्लुक़ यूनिवर्सिटी से है। बिलाशुबा किसी भी मौज़ू पर लिखी गई अहम किताबों के सरवर्क पर लफ्ज़ यूनिवर्सिटी शामिल होता है। हकीकत यह है कि आला तालीम के लिए फ़लसफ़े पर लिखी गई किताबों की तादाद बहुत कम है। कुछ किताबें जो पहली नज़र में तो अच्छी मालूम होती हैं, वो मुतज़क्करा मज़मून की अफ़ादियत वाज़ेह करने में नाकाम रही। इस सूरत हाल को वाज़ेह के लिए कौन और मार्च ने यह नतीजा अख़ज़ किया है कि तकरीबन हर तालीम याफ्ता शख्स यूनिवर्सिटी के मकसद के मौज़ू पर लेक्चर दे सकता है, लेकिन तरबियत तकरीबन कोई भी शख्स इस लेक्चर को रज़ाकाराना तौर पर सुनने के लिए तैयार नहीं होगा। इससे पहले ये नज़रिया आला तालीम के जायज़े और तहक़ीक़ की इब्तिदा की जाए, बेहतर यही होगा कि यूनिवर्सिटी के फ़लसफ़े की तारीख़ी इर्तिक़ा अहवाल का भी बयान किया जाए। इब्तिदाई फ़लसफ़ी कहा जाता है कि आला तालीम के फ़लसफ़े की इब्तिदा चौथी सदी ईस्वी कबल मसीह की हिंदुस्तान तहज़ीब में तलाश किया जा सकता है। इस सिलसिले में दो चीनी फ़लसफ़ियों कन्फ्यूशियस और लाओत्से छठी सदी कबल मसीह के नज़रियात को ज़ेर बहस लाया जाता है क्योंकि इनके नज़रिए में तज़ाद तालीमी ख़यालात के हामिल हैं। कन्फ्यूशियस तालीमी माशरा अमल करार देता है। उसका मौक़िफ़ यह है कि तालीम एक ऐसा अमल है जिसके ज़रिए अफराद माशरे के साथ मुंसलिक हो जाते हैं और, और इल्म का हसूल इस बुनियाद पर होता है कि माशरे में हम आहंगी पैदा होती है। इसके बाद लाओत्से ने एक फ़र्द की तालीम पर ज़ोर दिया है। इसका इस्तिदलाल यह है कि तालीम फ़र्द में शऊर और आगाही पैदा करने का नाम है। ये दोनों नज़रियात इन दो इब्तिदाई ख़यालात का पर तो हैं जिन्हें बाद में आज़ाद ख़याल, लिबरल और पेशेवराना के नाम से मौसूम किया जाता है। गोया Higher Education के हवाले से दो अहम फ़लसफ़े पाए जाते हैं जो दर्ज ज़ैल हैं, लिबरल आर्ट्स और vocational philosophy. Liberal art philosophy liberal arts की इस्तिलाह चौथी सदी कबल मसीह में पहली दफ़ा यूनान में मंज़र आम में आई और इससे मुराद वो महारतें ली गई जो एक इंसान में रवायती तौर पर मौजूद होनी चाहिए और ये महारतें इंसान माशरे में बसने वाले दूसरे अफराद से हासिल करता है। लिबरल आर्ट्स के फ़िलासफ़र्स का नज़रिया ये है कि इस तरह की तालीम को आम इंसानों की ज़रूरत को पूरा करने चाहिए। वो यकीनन रहते वो यकीन रखते हैं कि लोग जिस दुनिया में रहते हैं वो उसे समझने की कोशिश करती है और इसकी वजह सिर्फ तजस्सुस होता है। सच्चाई की तलाश सबसे आला मकसद है और जिस किसी दलील और तौजीह की पैरवी की जाए तो सच्चाई की तलाश मुमकिन है। इसके साथ साथ ये भी कहा जाता है कि लिबरल एजुकेशन पर पूरी ज़िंदगी भर की सलाहियतों में इजाफ़ा करती रहती है। वोकेशनल philosophy वोकेशनल philosophy के हामियों का कहना है कि तालीम का फ़र्द वाहिद के बजाय पूरे माशरे की ज़रूरत को पूरा करना चाहिए। प्रोफेशनल माहिरीन सिर्फ तजस्सुस की बुनियाद पर तैयार नहीं करना चाहिए बल्कि इनके माशरे में अहमियत को मद्देनज़र रखना चाहिए। कौमों को मुल्क की तरक्की के लिए माहिरीन की शक्ल में तरबियत याफ्ता पावर मैन पावर की ज़रूरत होती है। लिहाजा तालीम का अव्वलीन मकसद ये है कि मैन पावर की ज़रूरत को पूरा करे। इस फ़िलासफ़ी के पैरोकार इस बात पर यकीन रखते हैं कि तालीम को इंसानों के मकसद में बेहतरी के साथ साथ तरक्की की राह पर भी गामज़न के साथ चलना चाहिए। सियासी तश्कील नौ इन दो नुक़्ता नज़र के बाद एक और नज़रिया ये फ़िलासफ़ी मंज़र पर आई जिसको सियासी तश्कील नौ या इस्लाही नुक़्ता नज़र के नाम से मौसूम किया जाता है। इस फ़िलासफ़ी में रियासत के किरदार को अहमियत दी गई है, जो ख्वाह रियासत में बादशाहत हो या जमहूरी निज़ाम हुकूमत कायम हो, इन पहलू को मुकम्मल तौर पर अंदाज़ किया गया है। दुनिया में इस वक्त कई यूनिवर्सिटियाँ कायम जो स्कूल ऑफ थाट पर गामज़न हैं। ताहम पाकिस्तान में ऐसी कोई यूनिवर्सिटी नहीं जो इस सोच व फ़िक्र की हमायत हो या इस पर गामज़न हो। अफलातूनी नज़रिया तालीम का पहला तालीमी फ़लसफ़ा अफलातून की तहरीरों पर मिलता है जिसके मुताबिक तालीम इंसान की नशोनुमा का नाम है जिसके ज़रिए एक मिसाली माशरे की तश्कील की जाती है। इसके बरअक्स एक रहनुमाई असूल के तौर पर अरस्तू पेशेवराना तालीम के सख्त ख़िलाफ़ इसका मौक़िफ़ था कि तालीम का हतमी मकसद किसी इंसान को हकीकी मसर्रत की लुत्फ़अंदोज़ी के लिए तैयार करना है। अरस्तू अमर का कायल था कि मसर्रत हासिल करने के लिए इंसान के लिए बेहतरीन सरगर्मी सच्चाई की तलाश है।
इसलिए इसके पेशेवराना तालीम को मुस्तरद करना जो एक आज़ाद के लिए गैर अहम है। अरस्तु और न्यूमैन के दरमियान अरसे में फ़लसफ़े का इर्तिक़ा। अरस्तु अरस्तु का ज़माना चौथी सदी कबल अज़ मसीह, जो कि यूनान का ज़माना उन्नीसवीं सदी कबल अज़ मसीह, दोनों के दरमियान एक तवील वक़फ़ा है। दरमियानी सदियों में कई एक फ़लसफ़ाना नज़रियात सामने आए जिनका ज़िक्र मुख्तसर तौर पर दर्ज ज़ैल है। जे एच न्यूमैन फिर इसके बाद उन्नीस सदी के आला तालीम का फ़लसफ़ा मारे से बराह रास्त ताल्लुक़ रखता है और इससे इसके मशहूर अलमदार न्यूमैन और जॉन हेनरी फिर भरपूर तौर पर ज़ेर बहस लाए। न्यूमैन की किताब द आइडिया ऑफ यूनिवर्सिटी पहली दफ़ा अठारह सौ बावन में मंज़र पर आई। न्यूमैन एक रोमन कैथोलिक था जो अठारह सौ इक्यावन में आयरलैंड की नई तश्कील शुदा कैथोलिक यूनिवर्सिटी का का रेक्टर मुकर्रर हुआ। यूनिवर्सिटी का नज़रिया जिसने आज़ाद ख़याली तालीम की खूबियों को फ़रोग़ दिया, इसके बाद मुतअद्दिद लेक्चरों पर मुश्तमिल था जिसका मौज़ू यूनिवर्सिटी तालीम की वसअत और नौइयत था। क़ारीन को यह अम्र ज़हन कर लेना चाहिए कि न्यूमैन अपने सामीन को इस बात का अशद से कायल करने का ख्वाहिशमंद था कि आला तालीम से ताल्लुक़ राइज दोनों नज़रियों को मुस्तरद कर दिया जाए। उन्नीसवीं सदी के तालीमी फ़लसफ़े में अफादियत पर मबनी असूलों ज़ेर बहस तसव्वुर था, लेकिन न्यूमैन ने इसे यकसर मुस्तरद कर दिया। आज़ाद ख़याल निसाब से मुराद ऐसे मज़मून हैं जो निसाब की तरबियत करते हैं। अगरचे इस किस्म की तालीम ज़हन की एक आदत की तश्कील है जो इंसानी ज़िंदगी की भरपूर कायम रहती है और जिसकी खुसूसियत मसावत, सुकून, जदीयत और फ़हम फ़रासत पर है। न्यूमैन का मौक़िफ़ है कि जिन अफराद ने इस तरीके के तहत तालीम हासिल की वो अपनी ज़िंदगी में अपनी ज़िम्मेदारियाँ ज़्यादा बेहतर तौर पर निभा सकेंगी और वो दूसरे ज़ुबान में ज़हन फ़आल रख सकती हैं। इस अमर को फरामोश नहीं किया जा सकता कि न्यूमैन का यूनिवर्सिटी के बारे में तसव्वुर असर हाज़िर की यूनिवर्सिटी दोनों मज़हब के साथ करीबी मुंसलिक है। न्यूमैन के कहने के मुताबिक जब चर्च एक यूनिवर्सिटी कायम करता तो उसका मकसद ये नहीं होता कि तलबा की सलाहियतों ज़हानत और इल्म में निखार पैदा किया जाए, बल्कि मकसद ये होता है कि पैरोकारों की सलाहियत और ज़हन और इल्म में इज़ाफ़ा किया जाए ताकि उनकी रूहानी ज़िंदगी को तक़वियत हासिल हो। गुज़श्ता सौ बरस में आला तालीम के लिहाज से वसी पैमाने पर अदम मज़हबियत का रुझान पैदा हुआ। यकीनी तौर पर बड़ी और अहम तब्दीली में से एक तब्दीली है। उन्नीस सदी के आखिर तक यूनिवर्सिटी का बुनियादी मकसद महज़ एक मज़हब मज़हबी अकीदे का नफाज था, लेकिन असर हाज़िर में एक जुर्रतमंदाना इक़दाम है जिसके तहत तलबा को हक दिया गया यूनिवर्सिटी में दाखिल होते हुए वो कोई भी मज़हब इख्तियार कर सकते हैं। बहरहाल न्यूमैन अफादियत के बारे में हर किस्म की गुफ्तगू ममनू करार देता है, है में कामयाब नहीं हो सका और न्यूमैन का ये नज़रिया दरमियान में लटका रहा। फिर जी नेक्स्ट है ओलिगा वाइट कास्ट। ओ ने ओनिगा वाइट कास्ट माबाद अल तबीयात का एक स्पेनी प्रोफेसर था। इसकी किताब यूनिवर्सिटी के रस्म उन्नीस सौ तीस में मंजर में आई, जिसमें लेक्चर और अखबारी मज़ामीन पर मुश्तमिल थी। उन्नीस सौ छियालीस में ये पहली बार अंग्रेज़ी ज़बान में शाये। उसके बाद ये किताब आला फ़लसफ़े से मुतल्लिक़ गुफ्तगू की और जंग के बाद ज़माने में ये किताबत मकबूल मकबूल और बासोख रही। फिर है जी कार्ल जेस्पर। कार्ल जेस्पर की किताब यूनिवर्सिटी का तसव्वुर आइडिया ऑफ यूनिवर्सिटी की इशाअत पहली बार उन्नीस सौ बीस में हुई और जर्मन से अंग्रेज़ी में इसका तर्जुमा उन्नीस सौ साठ में किया। जेस्पर के ने अपने ज़माने में बहुत काम किया, लेकिन उसकी अहमियत का पहलू ये है कि उसने ओंटेका और न्यूमैन के दरमियान बराह रास्त खिलाफ खिलाफ लिखा और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि तहकीक का तवाज़ुन का मरकज़ी किरदार है, यूनिवर्सिटी के मरकज़ी किरदार है। फिर जो क्लार्क क्लाकर क्लाकर की किताब The Use of University Harvard University में इसके लेक्चरों पर मुश्तमिल है, जो उसने उन्नीस सौ तिरसठ में दिया। फिर उन्नीस सौ तिहत्तर में इसका नज़रिया सानी शुदा एडिशन शाया हुआ। क्लार्क उन चंद मशहूर ख़तबी अफराद में से एक है जो ये समझते हैं कि यूनिवर्सिटी असातिज़ा का वो गिरोह है जो बाहम तौर पर इस खबर पर मुब्तला है कि गाड़ियाँ कैसे खड़ी की जाएँ। बहरहाल यूनिवर्सिटी के बारे में ये राय हतमी नहीं। क्लार्क ने अपनी किताब की इब्तिदा इन अल्फाज के की कि यूनिवर्सिटी एक ऐसा अदारा है जिसके बारे में अभी तक कोई तनकीदी तजज़िया नहीं किया गया। न्यूमैन और जेस्पर को खराज तहसीन पेश करते हुए उसने कसीर अल-मकासिद यूनिवर्सिटी का नज़रिया पेश किया, यानी एक यूनिवर्सिटी के पास बहुत सी ज़िम्मेदारी होनी चाहिए। इस नज़रिए के बारे में गौर करते हुए हुए उससे बा उससे बात से आगाही बहुत अहम है कि क्लार्क का यह मकसद नहीं कि यूनिवर्सिटी एक बहुत ही बड़ा अदारा हो, बल्कि यूनिवर्सिटी एक ऐसा अदारा जिसके मुख्तलिफ़ अक़साम के फ़राइज़ हों। अब इस पूरे लेक्चर का जो हासिल बहस है वो ये है कि Higher Education की फ़िलासफ़ी से मुतल्लिक़ ऊपर की बहस से हम ये नतीजा अख़ज़ कर सकते हैं कि वक्त गुजरने के साथ साथ माशरी इक़्तिसादी ज़रूरत के पेश नज़र Higher Education के मकासद तसव्वुरात में तब्दीली वाक़ होती रही। अब भी बैनुल अक़वामी तौर पर आला तालीम से मुतल्लिक़ कोई मुत्तफ़िका और हर किस्म के लिए काबिल कबूल नज़रिया तसव्वुर मौजूद नहीं। आज के दौर में अमूमी तौर पर यूनिवर्सिटी के दो अहम तरीन अफ़आल तदरीसी और तहकीक शुमार की जाती है। ये अलग बात है कि यूनिवर्सिटी में ज़्यादा तवज्जो तदरीस और पेशेवराना तरबियत पर दी जाती है, जबकि दीगर के यूनिवर्सिटी में असल अहदाफ तहकीक होते हैं। ताहम जिन दो फ़लसफ़ों ने सदियों तक आला तालीम के इदारों में अपना सिक्का जमाए रखा हुआ liberal art philosophy, vocational philosophy, अगरचे मुख्तलिफ़ अदवार में इन दोनों फ़िलासफ़ियों के मुख्तलिफ़ इस्तिलाहात इस्तेमाल की जाती रही, मसलन liberal art philosophy classical intellectual या ऑटोनोमस यानी आज़ाद खुद मुख्तार फ़लसफ़े का नाम भी दिया गया है। इस तरह वोकेशनल फ़िलासफ़ी के लिए यानी अमली प्रैक्टिस या तजर्बाती फ़लसफ़े की इस्तिलाहात भी इस्तेमाल होती रही। ताहम आज यूनिवर्सिटी का ज़्यादा रुझान वोकेशनल फ़िलासफ़ी की तरफ है और इसके रुझान में इज़ाफ़ा हो रहा है। डियर स्टूडेंट्स, ये था आज का लेक्चर जो इख्तिताम पज़ीर हुआ। मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। वमा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम। खुदा हाफ़िज़।